हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे prajindustries और Paytm Stock के बारे में, कहां पर इनका बाइंग है, कहां सेलिंग है, क्या chart पैटर्न बन रहा है, कहां पर एंट्री एग्जिट और क्या टारगेट होगा, तो हम इन सभी चीजों के ऊपर बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं prajindustries की। prajindustries के ऊपर हमारा जो Analysis है वो डे Analysis, क्योंकि हम करते हैं swingtradinganalysis। तो यहाँ पर एक चीज काफी कॉमन है कि ये अपनी एक काफी स्ट्रॉन्ग support के पास काम कर रहा है। अगर आप यहाँ, यहाँ से देखें, जब यहाँ पर इसने support ली थी तो किस, इसमें काफी अच्छा मूव आया था। उसके बाद दोबारा इसने मूव, अ, यहाँ पर एक support ली और यह यहाँ तक गया। अब दोबारा सेम उसी लेवल के पास है। अब यहाँ पर सिनेरियो बन रहे हैं दो, या तो हम यहाँ पर प्ले कर सकते हैं रिवर्सल, या फिर हम अब इसकी वेट करेंगे यहां तक आने की, 302 के अराउंड आने की। तो अभी हमें इसमें करना क्या है, देखिए सिंपल सा सिनेरियो है। एक चीज तो यहाँ पे कंफर्म है कि जब भी स्टॉक यहाँ पर आता है तो स्टॉक ऊपर जाता है, फिर यहाँ पर आता है, फिर यहाँ पर जाता है। लगभग एक रेंज है 328 से लेकर 371 तक की, ये एक स्ट्रॉन्ग रेंज बनी हुई है। तो अब हमें क्या करना है, हमें सिर्फ वेट करना है एक दिन का, नेक्स्ट कैंडल का। अगर वो कैंडल इसके नीचे ब्रेकआउट, अ, ब्रेकडाउन दे देती है या इसके नीचे क्लोजिंग दे देती है तो हम अभी वेट करेंगे और फिर हम एंट्री लेंगे 302 के आसपास। लेकिन अगर यहाँ पर कोई हैमर टाइप कैंडल बन जाती है या फिर एक अच्छी मारूबोजू कैंडल बन जाती है, अ, या फिर बुलिश इंगल्फिंग कैंडल बन जाती है, तो फिर हम एक रिवर्सल प्ले करेंगे फॉर द टारगेट ऑफ 362 से लेकर 371 तक का। सिंपल सा सिनेरियो है, दो ही चीजें इसमें हो पाएंगी। पहली चीज, अगर यहाँ से नीचे आ जाए तो हम यहाँ पर इसकी एंट्री लेंगे, उससे पहले कोई एंट्री नहीं लेंगे। दूसरा, यहाँ पर कोई अच्छी कैंडल बन जाए, हैमर बन जाए, डोजी बन जाए या फिर बुलिश इंगल्फिंग बन जाए, मारूबोजू कैंडल बन जाए, तो उसके बाद हम यहाँ पर एंट्री ले लेंगे और हमारा जो पहला टारगेट होगा 362 से 371, 391 और चार सौ आठ, चार सौ आठ तक का जो टारगेट है वो हमें मिल सकता है। अब इसमें एसएल क्या होगा, देखिए इसमें जो एसएल है वो काफी बड़ा रहेगा 302 का, या फिर आप अपने रिस्क या रिवार्ड के अकॉर्डिंगली भी अपना एसएल ले सकते हैं। तो सिंपल सिनेरियो है, नीचे आएगा तो हम एंट्री नहीं लेंगे, फिर 302 के पास एंट्री लेंगे, अच्छी कैंडल बन जाए रिवर्सल प्ले करेंगे 362 से 371, 391 और 408 के टारगेट के लिए। बात कर लेते हैं Paytm Stock में। आजकल इसमें कुछ जो चाल है वो काफी चेंज हो चुकी है। अगर देखें वॉल्यूम भी काफी अच्छी खासी आ रही है। तो ये एक इसकी स्ट्रॉन्ग support थी जिसके ऊपर इसने एक ब्रेकआउट दिया था और हमारे ज-, जैसे कि मैंने आपको बताया था पहले कि हमारा जो एक जो टारगेट था वो अचीव हो गया था। लेकिन अब दोबारा स्टॉक वहां से अब नीचे आया है, यहाँ पर भी इसने एक अच्छी खासी support ली है। यहाँ पर अगर आप देखें तो स्टॉक पहले भी यहाँ पर एक बार support ले चुका है और उसके बाद यहाँ पर इसने काफी अच्छा रोल प्ले किया था। अब दोबारा फिर दोबारा फिर इसने इसको resistance बनाया था, उसके बाद इसने इस support को तोड़ा था। अब दोबारा ये स्टॉक है अपनी एक स्ट्रॉन्ग support के पास दोबारा से आ चुका है। ये देखिए फिर दोबारा यहाँ पर एक सपोर्ट लिया है और आज इसने यहाँ तक का लेवल जो है छुआ है। तो अब हमें एंट्री कब लेनी है? हमें एंट्री लेनी है 330 के ऊपर, 630 के ऊपर। 630 के ऊपर हम एंट्री लेंगे। पहला टारगेट हमारा आएगा 678 का, दूसरा टारगेट 720 का, और 720 के बाद जो एक इंपॉर्टेंट लेवल निकल कर आएगा वो आएगा हमारा लगभग 750 के अराउंड। तो हमें एक सिंपल सी वेट, हमें एक एंट्री ले लेनी है इसके ऊपर, 630 के ऊपर, 678, 720 और 748 के टारगेट के लिए। इसका एसएल थोड़ा लंबा होगा क्योंकि पाँच सौ, क्योंकि ये कैंडल में ही काफी कुछ कवर होगा, तो इसका जो एसएल होगा वो पाँच सौ चौरासी का होगा। लेकिन आपका जो रिस्क रिवार्ड है आप उसके अकॉर्डिंगली भी अपना जो एसएल है वो आप रख सकते हैं। लेकिन इससे पहले हम एंट्री नहीं करेंगे। हम इसकी अगर कल को कुछ कैंडल ऐसी बनती है जो इसी रेंज के बीच में रह गई, हम किसी भी तरह की कोई भी एंट्री नहीं लेंगे। हमारी एंट्री 630 के ऊपर होगी। 630 के ऊपर जाते ही आप एंट्री कर लीजिए। 678, 720 और 748 के जो टारगेट है वो हमें मिल सकते हैं। तो I hope दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को कमेंट लाइक शेयर जरूर किया कीजिए, जिससे मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिलता रहता है और आने वाले टाइम में मैं आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आता रहूंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम अगली वीडियो में।